नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनमोहन। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको 7 segment LED clock बनाना सिखाऊंगा 6 डिजिट में, जिसमें सेकंड्स भी डिस्प्ले होंगे और इसमें RTC भी लगा हुआ है। दोस्तों 7 segment LED clock की किट आप मुझसे परचेस कर सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप अमेजन से भी इसे परचेस कर सकते हैं। आप डायरेक्टली मुझसे परचेस करते हैं तो मैं आपको कॉस्ट बेनिफिट दे दूंगा, काफ़ी आपको कम कीमत में ये आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है, जो कंपोनेंट्स इस किट के अंदर आपको मिलेंगे मैं एक वन बाय वन सारे आपके सामने दिखाता हूँ, डिस्कस कर लेते हैं हर एक का फंक्शन और क्या क्या आइटम्स हैं इस किट में मैं आपको बता देता हूँ। चलिए इस पैकेज को मैं ओपन करता हूँ। अभी देखिए यहाँ पर दो फैब्रिकेटेड PCBs है। ठीक है, ये PCB जो है ये 4 डिजिट क्लॉक के लिए है, लेकिन दो PCB इसके अंदर आएंगे, आप जो है इससे 6 डिजिट बना पाएंगे। ठीक है, कैसे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। ओके, यहाँ पर हमको बैटरी दिखाई दे रही है और बैटरी का लिथियम आयन चार्जिंग मॉड्यूल दिख रहा है। ठीक है, यहाँ पर ये LED है, डिफ्यूज्ड LED है, हाई क्वालिटी की। ठीक है, आप किसी भी कलर की LED से क्लॉक बना सकते हैं, पर डिफ्यूज्ड LED ही यूज़ करें। ठीक है, अभी मैं आपको यहाँ बताता हूँ इस पैकेज के अंदर क्या क्या है। देखिए यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है। ओके, ये माइक्रो कंट्रोलर है प्रोग्राम किया हुआ, और ये कुछ सामान है, और ये हमारी लिथियम आयन बैटरी है। ठीक है, 3.7 वोल्ट की लिथियम आयन बैटरी इस पैकेज में आ जाएगी। ठीक है, कई जगह पर कोरियर फैसिलिटी में लिथियम आयन बैटरी सप्लाई नहीं होती है, इसलिए वहाँ वहाँ पर आपको बिना बैटरी के ये पैकेज मिलेगा। ठीक है, जिस लोकेशन पर ये बैटरी मिलेगी उसमें मैं आपको बिल्कुल सेंड करूँगा ये। ठीक है, यहाँ पर RTC, ठीक है, RTC module भी इसके साथ आएगा, RTC वाली क्लॉक है ये, और एक प्रोग्राम किया हुआ माइक्रो कंट्रोलर इसमें आएगा। ठीक है, ये 6 डिजिट क्लॉक का किट है, इससे आप 4 डिजिट RTC clock भी बना सकते हैं और उसे एक्सटेंड करके 6 डिजिट भी बना सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को काफ़ी सिंपल बनाने के लिए सबसे पहले हम 4 डिजिट RTC बनाएंगे, फिर उसको 6 डिजिट में एक्सटेंड करेंगे। ठीक है, तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले सारा सामान हटा देते हैं और हम शुरू करेंगे लिथियम आयन बैटरी से। इस बैटरी की मदद से हम सभी LEDs को वन बाय वन चेक करेंगे कि सभी ऑन है या नहीं है, कोई ख़राब तो नहीं है। ठीक है, एक रेसिस्टर हम इसमें लगाएंगे, रेसिस्टर किट में आएगा, 100 ओम का हम रेसिस्टर यहाँ लगाएंगे, और जो हमारी लिथियम आयन बैटरी है, ठीक है, इसको इसके थ्रू मदद से हम LEDs को चेक करेंगे। ठीक है, रेसिस्टर के बगैर अगर LED लगाएंगे तो वो डायरेक्टली ख़राब हो जाएगी। ठीक है, इसलिए रेसिस्टर की मदद से ही लगाना। ठीक है, तो ब्रेडबोर्ड पे हम इस तरह से सारी LEDs one by one लगा देंगे। ठीक है, एक साथ सारी LED glow करने से क्या होगा कि कोई भी LED, ठीक है, अगर वो ज़्यादा एम्पियर कंज्यूम कर रही होगी तो उसका ब्राइटनेस लेवल डिफरेंट होगा और हमें यहाँ पर नोटिस हो जाएगा। ठीक है, अगर कोई LED बहुत ज़्यादा ग्लो कर रही है या कम ग्लो कर रही है तो उसे हम निकाल देंगे। ठीक है, और ख़राब है अगर कोई LED तो डेफिनेटली उसे भी हम निकाल देंगे। तो इस तरह से हम सारी LEDs को वन बाय वन चेक कर लेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का, क्योंकि कोई भी ख़राब LED अगर हमने PCB पर लगा दिया तो वो पूरे उस सेगमेंट को ग्लो नहीं होने देगा। ठीक है, तो इस तरह से हम एक एक करके सारी LEDs यहाँ पर चेक कर लेंगे।
ओके, इसके बाद हम क्या करेंगे कि इनको पीसीबी पर लगाना शुरू करेंगे। सारी एलईडीज़ जो मैं यहाँ पर सप्लाई करूँगा किट में वो सारी एवरलाइट ब्रांड की है, तो कोई भी एलईडी मुश्किल से ही कोई एलईडी ख़राब निकलेगी, ठीक है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की एलईडीज़ में दे रहा हूँ। ओके, एलईडीज़ चेक करने के बाद अब हम पीसीबी पर आते हैं। देखिए पीसीबी 4 डिजिट की और हमें बनाना है 6 डिजिट। तो एक पीसीबी को दूसरी पीसीबी के ऊपर कुछ इस प्रकार से हम यहाँ पर रखेंगे, ठीक है, और एक मार्कर से हम यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। हमें क्या करना पड़ेगा कि एक पीसीबी में से 2 डिजिट निकाल कर इस पीसीबी के साथ 4 डिजिट वाली पीसीबी के साथ हमें ज्वाइंट करना होगा, जिससे हमें एक 6 डिजिट का पीसीबी प्राप्त होगा, ठीक है। इस तरह से लाइन खींचने के बाद इसे हम कट कर लेंगे। कट करना बहुत ही आसान है, हम हेक्सा ब्लेड की मदद से ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा मार्किंग, एक और लाइन यहाँ पर मैं खींच लेता हूँ ताकि इसको जो हम स्क्रू से टाइट करेंगे तो उसके लिए थोड़ा स्पेस होना चाहिए। तो इस तरह से हम 2 लाइन ड्रॉ किया और अब इस वाली लाइन को हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद हम इसका 6 डिजिट पीसीबी बना लेंगे, लेकिन पहले हम 4 डिजिट वाले पीसीबी के ऊपर कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अभी जो मार्कर से हमने मार्किंग किया, अगर वो मिटाना हो तो मैं बता दूं आपको कि कोई भी बॉडी स्प्रे की मदद से हम इस परमानेंट मार्कर के निशान को आसानी से मिटा सकते हैं। देखिए इस प्रकार, ठीक है। तो अगर कोई लाइन गलत ड्रॉ हो जाती है तो आप उसे मिटा के वापस कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। पीसीबी के अंदर जो 2 ड्रिल थे उनके होल के मैंने निशान यहाँ पर ले लिए हैं वहीं। ओके फ्रेंड्स, अब हम पीसीबी पर एलईडी लगाना शुरू करेंगे। ये 2 डिजिट वाला पीसीबी अभी रहने देंगे, अभी हम केवल एक पीसीबी पर वर्क करेंगे और 4 डिजिट वाला क्लॉक बनाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो एलईडी का जो सिंबल है इसमें एक तरफ जो है सिंपल लाइन बना हुआ है, ठीक है, कट बना हुआ है। यहाँ पर हम माइनस रखेंगे, ठीक है। एलईडी का माइनस वाला लेग यहाँ पर कट की तरफ रखेंगे। जो पीसीबी में जो ऊपर एलईडी का मार्किंग है जिसमें कट लगा हुआ है वहाँ पर हम एलईडी का माइनस वाला लेग रखेंगे। अब यहाँ पर ये 4 एलईडी लगाकर इस तरह से रख कर हम हर एक एलईडी का एक एक लेग सोल्डर कर देंगे, ठीक है। एक एलईडी का हम एक ही लेग यहाँ पर सोल्डर करेंगे, क्यों मैं आपको बताता हूँ रीज़न। अभी मैं आपको कर देता हूँ सोल्डर। चारों एलईडी का एक एक लेग हम यहाँ पर सोल्डर कर देते हैं। इसके बाद अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर इसको इस तरह से होल्ड करके देखेंगे, ठीक है। अगर कोई गैप आती है पीसीबी और एलईडी में तो वो जो एक लेग को सोल्डर किया था उसको वापस से अनसोल्ड करके सही से कर देंगे। अभी कोई गैप नहीं है तो हम इसका दूसरा वाला लेग भी सोल्डर कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसके चारों एलईडीज़ को यहाँ पर पीसीबी पर सोल्डर कर दिया। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि हम बैटरी लेकर, ठीक है, लिथियम आयन बैटरी लेकर और उस पर एक तरफ 100 ओम का रेसिस्टर लगाकर, ठीक है, इस पूरे सेगमेंट को चेक कर लेंगे। सारे एलईडीज़ क्या है एक दूसरे के पैरेलल में लगी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से चेक करेंगे, चारों एलईडी ग्लो करेगी। हर एक सेगमेंट को बनाने के बाद आप इस तरह से चेक कर लेंगे।
ताकि आगे कोई भी मिस्टेक होने की संभावना न रहे। ठीक है, चलिए अभी हम दूसरा सेगमेंट यहाँ पर बनाते हैं। ठीक है, इसमें भी वही पैटर्न हमें यूज़ करना है, जहाँ पर कट का निशान है ऊपर पीसीबी पर एलईडी में, वहाँ पर नेगेटिव लेग रखना है एलईडी का। ओके, और इन चारों पीसीबीज को भी एलईडीज़ को भी हम यहाँ पर सोल्डर कर देंगे एक सिंगल सिंगल लेग को। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह से सोल्डर करते हैं और इसके बाद हम वापस पीसीबी को होल्ड करके देखेंगे कोई पीसीबी और एलईडी में कहीं स्पेस तो नहीं है। देखिए यहाँ पर स्पेस दिख रहा है, तो इसको थोड़ा सा इस तरह से होल्ड करके इस स्पेस को हटा सकते हैं, इसे सीधा कर सकते हैं इस तरह से। ठीक है, तो अभी हमने ये सीधा कर दिया है, I hope आपको समझ में आया होगा। ठीक है, तो अभी हम क्या करेंगे, इसको भी हम चेक करेंगे अपनी एलईडी को। ठीक है, उससे पहले हम इसके बाकी के लेग्स भी सोल्डर कर देते हैं। ठीक है, तो इसको हम 3.7 वोल्ट की बैटरी से हर एक सेगमेंट को बनाने के बाद उसको चेक कर लेंगे। ओके, और फिर हर एक एलईडी का अलाइनमेंट पीसीबी के ऊपर ओके होना चाहिए। ठीक है, अभी ये देखिए यहाँ पर ये कंप्लीट हो गया, तो इनके लेग्स को हम कट कर लेते हैं। ठीक है, जो एक्स्ट्रा प्रोब निकले हुए हैं इसमें से उनको हम एक पीसीबी कटर की मदद से कट करके अलग कर लेंगे। ओके, तो ये इतना बढ़िया जो है हमारे दो सेगमेंट तो बन गए हैं। अब तीसरे सेगमेंट की ओर हम बढ़ेंगे। इसमें भी सेम पैटर्न हमें फॉलो करना है। देखिए ये वाला नेगेटिव लेग है, इसको नीचे की तरफ रख के इस एलईडीज़ को लगा लेंगे। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं पूरे वीडियो में एलईडीज लगाकर तो आपको नहीं बताऊंगा। ठीक है, आपको पैटर्न समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह से आप एक एक एलईडी लगा के एक एक सेगमेंट बनाएंगे और हर एक सेगमेंट को आप चेक करते जाएंगे। ठीक है, बनाने के बाद, सोल्डर करने के बाद हर एक सेगमेंट को इंडिविजुअली चेक करते चलेंगे, ताकि कोई भी सेगमेंट अगर प्रॉब्लम कर रहा होगा, कोई एलईडी नहीं जल रही होगी, तो आपको यहाँ पर जो है शॉर्ट आउट। चलिए इतना लगाने के बाद इस तरह से हम सोल्डर कर देंगे पीछे, अगेन अगला सेगमेंट बनाना शुरू करेंगे। ठीक है, तो इस तरह से वन बाय वन एलईडी आपको लगाना है और एलईडी लगाने के बाद आपको सोल्डर करते चलना है। ठीक है, बहुत ही आसान है। I hope आप सभी एंजॉय करेंगे। 4 डिजिट वाला क्लॉक मैंने पहले वीडियो बनाया था और आप लोगों ने किट्स मुझसे परचेज़ की, उसके लिए thank you very much. और I hope आपने आसानी से 4 डिजिट वाला बना लिया होगा। अगर 4 डिजिट वाला क्लॉक आप बना चुके हैं मुझसे किट लेकर पहले, तो फिर आपको ये 6 डिजिट वाला क्लॉक बनाने का चैलेंज भी एक्सेप्ट करना चाहिए। ठीक है, 6 डिजिट वाले क्लॉक में आपको RTC मिलेगा। RTC से क्या होगा कि हमेशा उसका टाइम करेक्ट रहेगा, आप उसका पावर भी ऑफ कर देंगे तो भी उसमें टाइम स्टोर रहेगा और जब भी इसे ऑन करेंगे वो करेक्ट टाइम शो करेगा। ठीक है, और जो क्लॉक हम बना रहे हैं ये 12 आवर और 24 आवर दोनों में वर्क करेगा। ठीक है, चलिए अभी एक सेगमेंट, जैसे ही आप एक 7 सेगमेंट बना लेते हैं तो उसके हर एक सेगमेंट को आप चेक कर लेंगे। ठीक है, तो इसमें नेगेटिव वाला हम यहाँ सेंटर में रखेंगे, ये नेगेटिव का है। ठीक है, इसके बाद ये पॉजिटिव और इधर ये वाला सेगमेंट पॉजिटिव। तो इस तरह से आप चेक कर लेंगे। कोई भी एलईडी अगर ग्लो नहीं करती तो उसको अभी रिप्लेस कर दे। ठीक है, तो हर एक जो 7 सेगमेंट आप बनाएंगे उसके बाद इस तरह से हर एक इसके सेगमेंट को आप चेक कर लेंगे इंडिविजुअली।
चलिए दोस्तों, हमारा पीसीबी पूरा कंप्लीट हो गया। इसके ऊपर सारे 7 सेगमेंट्स हमने लगा दिए। अब हम क्या करेंगे, एक बार फिर से फाइनली हर एक सेगमेंट को चेक कर लेंगे, ठीक है। टेस्टिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का, ठीक है। 4 डिजिट वाला क्लॉक का किट जो मैंने सेल किया था, कई लोगों को प्रॉब्लम आई थी सेगमेंट्स में कोई ख़राब एलईडी या उल्टी एलईडी लगा दी थी, ठीक है ना। तो इसलिए टेस्टिंग आप हर एक स्टेप पे करते जाएंगे ना, तो उससे आपको इस तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पर कॉमन में रखेंगे इसका नेगेटिव वाला, और इस तरह से हर एक सेगमेंट पर आप रेसिस्टर के थ्रू पॉजिटिव सप्लाई से आप चेक कर लेंगे कि हर एक सेगमेंट इसका ग्लो कर रहा है या नहीं, ठीक है। तो इस तरह से 7 के 7 सेगमेंट हम चेक कर लेंगे, ठीक है, कि हर एक सेगमेंट ग्लो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। पूरा ग्लो करना चाहिए। कोई भी एलईडी अगर नहीं ग्लो कर रही तो आप चेक करें कि वो क्यों नहीं हो रही है। हो सकता है आपने उल्टी लगा दी हो एलईडी, इसलिए वो ग्लो नहीं कर रही हो, ठीक है। तो इस तरह से एक बार आप पूरा चेक कर लें, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो एक बार आप ये पूरा 7 सेगमेंट बना लेते हैं। देखिए इस वीडियो में हम क्या करेंगे, सबसे पहले 4 डिजिट वाला RTC clock बनाएंगे, ठीक है। और फिर जो 2 डिजिट दूसरी पीसीबी में वो हम बाद में एक्सटेंड करके इस क्लॉक पर लगाएंगे, ठीक है, ताकि इस एक वीडियो में हम 2 कवर कर लेंगे, एक RTC वाला 4 डिजिट और एक RTC वाला 6 digit clock, ठीक है। दोनों क्लॉक जो है आपका इसी वीडियो में कंप्लीट हो जाए। अब हम क्या करेंगे, वापस मार्कर लेंगे अपना और पीसीबी के ऊपर कुछ मार्किंग कर लेंगे, ठीक है। जहाँ पर भी ये आर लिखा हुआ है वहाँ पे हमें रेसिस्टर लगाना है, और जहाँ भी ये डिजिट लिखा हुआ है वहाँ पर हमें एक जंपर लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आर लिखा हुआ है तो मैं यहाँ पर एक रेसिस्टर का डिज़ाइन निशान बना देता हूँ, ठीक है। जो रेसिस्टर का जो सिंबल बनाया है यहाँ पर हम 100 ओम का रेसिस्टर लगाएंगे, ठीक है। तो जहाँ जहाँ भी आर लिखा हुआ है वहाँ पे हम रेसिस्टर लगाएंगे, और जहाँ डिजिट लिखा है वहाँ सिंपल लाइन खींच लेते हैं। यहाँ पर हमें एक सिंपल वायर का लूप लगाना है, ठीक है ना। इन दोनों को जॉइंट करना है, एक जंपर बनाना है। जहाँ ये जे लिखा हुआ है यहाँ भी जंपर है, जहाँ डिजिट लिखा हुआ वहाँ भी जंपर है। जो यहाँ पे जो सेकेंड्स लिखा है ना, यहाँ पे 1K का रेसिस्टर लगेगा, ओके। चाहे तो 100 ओम का भी लगा सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन 1K का किट के अंदर आपको मिलेगा, वहाँ पे 1K का लगा लीजिए। यहाँ पर डिजिट है इसलिए हम सिंपल लाइन, और यहाँ रेसिस्टर है इसलिए हम यहाँ पर रेसिस्टर का सिंबल बना लेते हैं, ठीक है। तो अभी हमने निशान बना लिए, यहाँ पे हम रेसिस्टर और जो जंपर से लगा लेंगे और फिर हम वीडियो अभी हम किट को ओपन करके इसमें जो रेसिस्टर्स है उनको निकालेंगे और रेसिस्टर्स को इस पर लगाना शुरू करेंगे। वीडियो को मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया क्योंकि मैंने सब कुछ समझा दिया है कहाँ पर रेसिस्टर लगाना है, कहाँ पर जंपर लगाना है, ठीक है। इसलिए थोड़ा सा स्पीड अप कर देता हूँ वीडियो को, नहीं तो वीडियो अननेसेसरीली बहुत लॉन्ग हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि मुझे ऑलरेडी लग रहा है कि ये आधा घंटा से ज़्यादा वीडियो चलने वाला है, ठीक है। चलिए, तो अभी यहाँ पर जहाँ जहाँ रेसिस्टर के सिंबल है वहाँ पे हम रेसिस्टर्स लगा लेंगे, और फिर जो रेसिस्टर के एक्स्ट्रा लॉन्ग लेग्स होंगे उनको कट करके हम जंपर बना के बाकी पीसीबी पर लगा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारे रेसिस्टर हमने 100 ओम के यहाँ लगा लिए हैं, ठीक है। तो ये आखिरी हमारा रेसिस्टर था, ये रेसिस्टर हमारे लग गए। अब इनको सोल्डर कर लेंगे और सोल्डर करने के बाद जो इनके लेग होंगे एक्स्ट्रा लॉन्ग उनको पीसीबी कटर से कट कर लेंगे और उनको जंपर की जगह वापस हम सोल्डर कर देंगे इसी पीसीबी पर, ठीक है।
तो एकदम फास्ट स्पीड में मैं आपको सारे के सारे रेसिस्टर सोल्डर करके बताता हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार से हम सारे रेसिस्टर यहाँ पर सोल्डर कर लेंगे, ठीक है। दोस्तों अगर आप ये किट परचेस करना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप पर स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर मैसेज करके मुझसे ये किट प्राप्त कर सकते हैं। आप अपना कंप्लीट एड्रेस मुझे व्हाट्सएप पर देंगे, गूगल पे या फ़ोन पे से आप पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप अमेजन से परचेस करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको डबल वैल्यू इसकी पे करनी पड़ेगी और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से इसे परचेस कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि ये किट कहाँ से आपको प्राप्त करनी है, कैसे परचेस करनी है, ठीक है। चलिए बातों ही बातों में हमने सारे जंपर यहाँ लगा दिए, सारे रेसिस्टर लगा लिए। अब हम क्या करेंगे, आईसी का बेस हम यहाँ पर लगाएंगे। देखिए आईसी का जो बेस है बहुत ही सावधानी से आप यहाँ पर लगाएंगे सीधा सीधा, ठीक है। फिर बाद में इसकी पिन जो सोल्डर कर देंगे। यहाँ पर ऊपर जो है आप देखेंगे यहाँ क्रिस्टल लगेगा और नीचे की तरफ हम दो पीएफ लगाएंगे। ये यहाँ पर पीएफ जो है, ये कैपेसिटर जो है यहाँ पर लगाएंगे नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बताऊं कि इनको सोल्डर कर लेंगे, ठीक है। सोल्डर करने के बाद यहाँ पर जो है हम स्विच लगाएंगे। दोस्तों इस किट में हम 4 स्विच लगाएंगे, लेकिन यहाँ पीसीबी पर केवल 3 ही है, ठीक है ना। बाकी क्या एक स्विच जो है जो दूसरा पीसीबी एक्सटेंड करके हम लगाएंगे ना उस पर लगा लेंगे। वो जो स्विच रहेगा वो 12 आवर और 24 आवर में टॉगल करने का स्विच। यहाँ जो हमारा आरटीसी वाला कनेक्टर था यहाँ पर हमने 4 वायर सोल्डर कर दिए, ठीक है। ये चारों वायर्स किस चीज़ के मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये जो रेड वाला वायर है डेफिनेटली ये वीसीसी का है ना, पॉजिटिव सप्लाई का। ब्लैक वाला नेगेटिव सप्लाई ग्राउंड, और ये वाला जो है सीरियल डेटा और ये सीरियल क्लॉक, ठीक है। लास्ट वाला जो है वो सीरियल क्लॉक है, ओके। अभी हमारी जो ये इसके साथ जो मॉड्यूल आएगा ये आरटीसी वाला, इसमें भी जो 4 पिन्स होती है VCC, ground, SDA, SCL, इनके ऊपर इनको हम सोल्डर कर देंगे, ठीक है। तो जो ग्राउंड वाला है उसे हम ग्राउंड से सोल्डर कर देंगे। देखिए यहाँ पर जो पीसीबी पे प्रिंटेड रहेगा कहाँ पर है ग्राउंड, ये फर्स्ट वाला, तो इसको हम यहाँ पर सोल्डर कर देते हैं इस प्रकार से, ठीक है। तो इसको यहाँ पर अच्छे से सोल्डर कर देंगे और सोल्डर करने के बाद हम क्या करेंगे, अगला वायर जो है वीसीसी वाला, ठीक है। यहाँ पर आप पीसीबी पे देख सकते हैं इस आरटीसी मॉड्यूल पे वीसीसी लिखा है, तो यहाँ पर हम ये रेड वाला वायर सोल्डर कर देंगे इस प्रकार से। और फिर हम एसडीए, ठीक है, सीरियल डेटा एसडीए हम यहाँ पर अगले उस पर सोल्डर कर देंगे, ठीक है। तीसरा वायर जो रहेगा वो एसडीए का है, ठीक है। केवल 4 ही वायर हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे, ठीक है। आरटीसी मॉड्यूल में 6 पिन्स है, लेकिन हम केवल 4 पिन्स यूज़ करेंगे, ओके।
और ये वाला हो गया सीरियल डेटा, जो कि A5 होती है हमारी पिन, उससे आता है, ठीक है, आर्डुइनो में। इसको हम यहाँ पर सोल्डर कर देंगे और जो लास्ट वाला वायर है उसे हम SCL serial clock इस पर हम सोल्डर कर देंगे। सावधानी से यहाँ पे होल्ड करके रखना है और सोल्डरिंग आयरन की मदद से ये लास्ट वायर भी हम यहाँ पर सोल्डर कर देंगे, ठीक है। तो RTC लगा लेने के बाद, ठीक है, अभी हमारा क्या है कि ये कंप्लीट हो गया है। ओके, अब हमें केवल VCC और ग्राउंड देना है इस PCB को और हमारा जो एक क्लॉक चलने लग जाएगा, ठीक है। इसे हम कहीं भी चिपका सकते हैं, बैक साइड में या कहीं भी, एक डबल साइडेड टेप की मदद से कहीं भी इसे लगा सकते हैं, ठीक है। अभी हम केवल टेस्टिंग कर रहे हैं 4 डिजिट में, हालांकि हम इसे एक्सटेंड करेंगे 6 डिजिट में और उसमें पूरा 6 डिजिट का हम LED clock बनाएंगे। लेकिन अभी हमारा LED का 4 डिजिट में कंप्लीट हो गया है पूरा सर्किट, पूरे कंपोनेंट्स। तो हम यहाँ पर माइक्रो कंट्रोलर लगा देते हैं, ठीक है। माइक्रो कंट्रोलर देखिए इसमें ये उल्टा लग रहा है ना, इसका जो ये पिन नंबर 1 है ये टॉप राइट में आएगा, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पर इसकी ओके फ्रेंड्स, PCB पर VCC और ग्राउंड के वायर भी हम यहाँ पर सोल्डर करके निकाल लेंगे, ठीक है। PCB के बैक साइड में प्रिंट दिया गया है कहाँ पर VCC मिलेगा, कहाँ पे ग्राउंड, यहाँ पर जैसा कि मार्किंग दे रखा है, ये देखिए ग्राउंड और VCC, ठीक है। इसके बाद हमें और क्या करना है मैं आपको बता दूं। हमने क्या किया है कि ये मल्टीप्लेक्सिंग किया है। इसमें क्या होगा कि हर एक सेगमेंट दूसरे डिजिट के सेम सेगमेंट से कनेक्ट होगा, ठीक है। मतलब हर एक सेगमेंट में ABCD segments होते हैं, हर एक 7 सेगमेंट में हर एक डिजिट में ABCD segments होंगे, ठीक है। तो ये वाला जो सेगमेंट है, ठीक है, ये वाला, ये इस सेगमेंट से कनेक्ट होगा और ये दोनों मिलके फिर यहाँ पर इस डिजिट के सेम पैरेलल करस्पॉन्डिंग, ठीक है, सेम करस्पॉन्डिंग सेगमेंट से ये आपस में कनेक्ट होंगे। देखिए ऊपर वाला और नीचे वाला तो ये कनेक्टेड है PCB के ऊपर, ये दे रखा है, ठीक है। केवल ये जो साइड के बाकी के 5 जो है ये सेगमेंट, इनको आपको कनेक्ट करना रहेगा। तो किसी भी एक वायर के थ्रू उसे जंपर की तरह यूज करते हुए हम हर एक करस्पॉन्डिंग सेगमेंट को सोल्डर करके आपस में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। बहुत सावधानी से ध्यान से सुनिएगा कैसे। देखिए ये एक वायर लिया मैंने, ठीक है। इस वायर को हम यहाँ पर, ठीक है, वो जो टॉप वाला जो है पिन वहाँ पर देखिए, नीचे वाला जहाँ पर अभी लगा रहा हूँ वो क्या है, ग्राउंड है, और ये वाला क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है। तो इस पॉजिटिव से कनेक्ट करेंगे, ठीक है। ये सेगमेंट का रहेगा और इस वायर को मैं यहाँ तक लेकर आऊँगा, यहाँ तक, ठीक है, और इसको यहाँ पर हम सोल्डर कर देंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा हमारा कि दूसरा डिजिट जो है उसका करस्पॉन्डिंग सेगमेंट हमें यहाँ पर मिल गया है और इसे हम यहाँ पर सोल्डर कर देंगे।
ठीक है, बहुत ही सावधानी से, और लगभग मान लीजिए कि यह भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर आप अगर इसको पॉजिटिव पे नहीं और नेगेटिव पे कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ये एलईडी के पॉजिटिव पे कनेक्ट कर रहे हैं हम, अगर यहाँ पर पॉजिटिव पे नहीं और नेगेटिव पे कर दिया हमने गलती से, तो पूरा सेगमेंट जो है बंद हो जाएगा। ठीक है, डिस्प्ले में नहीं आएगा और हमें पता नहीं चलेगा ये क्या मिस्टेक हुआ है। ठीक है, तो इसको बहुत ही सावधानी से इस स्टेप को कवर करते हुए हम इसको यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो ये दो डिजिट तो कनेक्ट हो गए हैं। अब हम तीसरा डिजिट यहाँ पर कनेक्ट करने की ओर बढ़ रहे हैं और इस वायर को हम यहाँ पर लगा देते हैं इस तरह से। ओके, बहुत ही वीडियो को मैंने यहाँ पर फास्ट नहीं किया है, काफ़ी स्लो करके मैं दिखा रहा हूँ क्योंकि ये इम्पोर्टेंट पार्ट है। अगर ये स्किप हो गया तो आपको प्रॉब्लम्स आएगी, क्योंकि 4 डिजिट वाली जो किट्स है मैंने काफ़ी सेल की है और जो मेरी ऑडियंस से जो प्रॉब्लम फेस की गई है, जो बार बार मुझे समझाना पड़ा उन्हें वीडियो पे, वो फ़ोन कॉल पे उन्होंने अपनी प्रॉब्लम्स मुझसे पूछी और मैंने बताया उनको बार बार। जो कॉमन मिस्टेक्स वो कर रहे थे वो इसी पार्ट में थी। ठीक है, तो इसे बहुत ही सावधानी से आप लगाएंगे तो बिल्कुल ये हो जाएगा कंप्लीट। ठीक है, तो यहाँ पर हमने देखा कि हमने जो डिजिट्स थे इसमें एक सेगमेंट जो था वो सबको कनेक्ट कर दिया, सभी सेगमेंट से, सभी करस्पॉन्डिंग सेगमेंट से। ठीक है, तो इस तरह से ये कंप्लीट हुआ है। तो अब हम ये तो कंप्लीट हो गया है यहाँ पर, यहाँ से यहाँ पर और फिर ये, ठीक है, चारों डिजिट्स में सेम करस्पॉन्डिंग सेगमेंट हो गया। अभी हम ये कनेक्ट करना शुरू करेंगे यहाँ से यहाँ पे और यहाँ पे। ओके, बहुत ही आसान है, सेम थिंग प्रोसेस हमें करनी है। एक वायर लिया, इस वायर को वापस हम यहाँ पर पॉजिटिव पर लगाएंगे इस प्रकार से। इसको सोल्डरिंग आयरन की मदद से यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए, यहाँ ये जो पॉजिटिव सिरा है ना, जो बीच में कॉमन है वो नेगेटिव रहेगा। जो हमने 7 सेगमेंट्स बनाए हैं वो कॉमन कैथोड टाइप के हैं, ठीक है ना। तो इसमें हर एक सेगमेंट जो है वो पॉजिटिव है और जो हर एक डिजिट है वो नेगेटिव है। ओके, तो हम यहाँ पे जो पॉजिटिव सेगमेंट्स है उनको आपस में कनेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर। ठीक है, इस वायर को यहाँ पे थोड़ा सा अलग करेंगे, इतना सा, ठीक है, और फिर इसको सोल्डर कर देंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है ये, इसलिए मैं बिना फास्ट फॉरवर्ड के आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो दोस्तों ये जो वीडियो है, इस वीडियो के अंदर हम 6 डिजिट क्लॉक बना रहे हैं, लेकिन ये वीडियो जो है 4 डिजिट क्लॉक बनाने के लिए RTC वाला 4 डिजिट क्लॉक, उसके लिए भी ये वीडियो काम में आ जाएगा, ठीक है। तो इस किट के अंदर मैं आपको 2 PCB दूंगा। आप चाहे तो एक 4 डिजिट वाली क्लॉक ही चाहते हैं RTC में तो वो बना के रख लीजिए, और अगर आप चाहते हैं कि 6 डिजिट बनानी है तो उसमें से अगली PCB में से 2 डिजिट को आप कट कर लेंगे और बढ़ा सकते हैं उसको और 6 डिजिट बना लेंगे पूरी क्लॉक, ठीक है। अभी मैं आपको क्या बता रहा हूँ, वीडियो में शुरू में 4 डिजिट वाली कंप्लीट क्लॉक बनाना सिखाऊंगा RTC वाली, ठीक है। फिर जो 2 डिजिट है वो बाद में हम बना के एक्सटेंड करेंगे ओवरऑल क्लॉक को, ठीक है। आप भी जब प्रैक्टिकल बनाने बैठेंगे इस किट को लेने के बाद तो पहले 4 डिजिट वाली किट बनाएंगे, ठीक है। 4 डिजिट वाली को टेस्ट कर लेंगे, ओके है, फिर 6 डिजिट में उसको एक्सटेंड करेंगे, ठीक है। बनाने में बहुत ही मज़ा आएगा आपको। बचपन से ही मैं खुद जो है ये किस तरह से 7 सेगमेंट वाली LED clock बनाई जा सके, इसके लिए काफ़ी मेहनत की थी मैंने। हालांकि तब मैं बहुत छोटा था और मुझे गाइडेंस प्रॉपर नहीं मिल पाया था, ठीक है। यूट्यूब पर भी इतने चैनल्स नहीं हुआ करते थे कि कोई मुझे गाइड कर पाए, इसलिए मैंने खुद ही ये प्रोसेस ढूंढ निकाला और अब आप लोगों के लिए ये काम बहुत आसान कर दिया। जो भी लोग 7 सेगमेंट क्लॉक बनाना चाहते हैं, digital clock खुद अपने हाथ से बनाना चाहते हैं LED से, उनके लिए मैंने ये किट अवेलेबल करवाया है, ठीक है। और काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है मुझे पब्लिक से, काफ़ी परचेस कर रहे हैं लोग और बना रहे हैं। और अगर उनको कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझसे पर्सनली व्हाट्सएप पर पूछते हैं और प्रॉब्लम सॉल्व होने पर वो लोग भी काफ़ी खुश होते हैं और मुझे भी खुशी मिलती है आप लोगों की हेल्प करने में। चलिए, तो यहाँ पर हमने जो है ये दूसरा सेगमेंट भी सभी डिजिट्स का जोड़ दिया है, ठीक है। इसी तरह हम सारे, मतलब बीच में जो ये 5 डिजिट्स है, 5 सेगमेंट है, पांचों को हम जोड़ देंगे एक दूसरे से, ठीक है। I hope अब तो समझ में आ गया होगा। ओके दोस्तों, अब यहाँ आप देख सकते हैं कि जो बीच में जितने भी सेगमेंट्स है हमने सभी करस्पॉन्डिंग सेगमेंट्स से उनको कनेक्ट कर दिया है, ठीक है, इस प्रकार से, ठीक है। अब ये क्लियर हो चुका है आपको किस तरह से इन डिजिट्स को, सॉरी सेगमेंट्स को आपस में कनेक्ट करना है, ओके। VCC और ग्राउंड के वायर हमने जोड़ रखे हैं रेड एंड ब्लैक, और अब मैं इसको जो है अपनी लिथियम आयन बैटरी से कनेक्ट करने वाला हूँ। 3.7 वोल्ट की ये बैटरी है, ठीक है। इससे मैं इसे कनेक्ट करने वाला हूँ और अब आप देखेंगे किस तरह से ये 4 डिजिट RTC clock हमारी कंप्लीट हो गई है और ये ग्लो करेगी, ठीक है। तो वायर्स को मैं यहाँ पर जो है कनेक्ट कर देता हूँ, अपने हाथ से ही इसे मैं ज्वाइंट कर देता हूँ, ठीक है। अब आप देखेंगे कि हमारी LED जो है किस तरह से पावर अप हुई है, ठीक है। तो ये हमारी क्लॉक जो है चल रही है, ठीक है। RTC के अंदर टाइम ऑलरेडी सेट था, तो जो भी उसमें टाइम सेट था वो टाइम यहाँ पर डिस्प्ले होना शुरू हो गया। लेकिन अगर आपने RTC नया लिया है, उसमें कोई टाइम नहीं है, तो सेट कैसे करोगे?
उसकी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये पीसीबी जो है, ठीक है, ये जो आईसी इसके साथ मिलेगा ये ऑलरेडी प्रोग्राम्ड है आरटीसी के अंदर टाइम सेट करने के लिए, ठीक है। तो कैसे करना है मैं बताता हूँ। सबसे पहले इसका जो 3 बटन है इसमें राइट मोस्ट बटन दबाएंगे। एक बार दबाने पे क्या होगा, इस तरह से ब्लिंक करेंगे डिजिट्स, ठीक है। फिर लेफ्ट वाला बटन दबा के हम our set करेंगे और सेंटर वाला दबा के मिनट्स। देखिए अभी मैं इसको दबाए रखा है ना, तो मिनट्स सेट हो रहे हैं, ठीक है। और फिर जैसे ही इस टाइम सेट मोड से बाहर आना है तो जो थर्ड बटन है उसको एक बार दबा देंगे, ठीक है। इस तरह से हम इसमें टाइम सेट कर सकते हैं और हमारी ये क्लॉक देखिए चल रही है, ठीक है। 8:20 हमने इसमें टाइम सेट कर दिया, 8:20। ओके, हमने डिस्कनेक्ट किया, फिर से कनेक्ट करेंगे तो जो भी टाइम सेट किया था करेक्ट वही टाइम इसमें चलता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। इसीलिए तो हमने आरटीसी लगाया है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हमारी 4 डिजिट RTC clock तो कंप्लीट हो गई। दोस्तों अब 6 डिजिट RTC clock बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि ये जो दूसरी पीसीबी थी इसमें से हम 2 डिजिट जो है हेक्सा ब्लेड की मदद से कट करके बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो हम ये हेक्सा ब्लेड है, इससे हमने जो लाइन ड्रॉ की थी पहले शुरू में वीडियो में, हम उस लाइन को जो है कट कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। इसको कट करने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसे हम इस 4 डिजिट वाली पीसीबी के साथ कनेक्ट कर देंगे। जो स्क्रू के होल से इसमें हम ड्रिल करके 2 स्क्रू की मदद से हम इसे आपस में कनेक्ट कर देंगे। लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हम एलईडीज़ लगा लेंगे, ठीक है। यहाँ पर जो दो 7 सेगमेंट्स है और बीच में जो ये डॉट्स है, ठीक है, इन पर हम जो है एलईडीज़ लगाकर चेक कर लेंगे। अब एलईडीज़ लगाना मैंने आपको सिखा रखा है, इसलिए इस पार्ट को मैंने स्पीड फास्ट कर दिया है, ठीक है। तो फास्ट फॉरवर्ड में आप देख लीजिए, एक एक सेगमेंट को वैसे बनाना है जैसे हमने वो 4 डिजिट बनाए थे वैसे ये 2 डिजिट बनाना है, ठीक है। तो इनको लगाकर हम सोल्डर कर देंगे और ये 2 डिजिट जब कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद हम इसको जो है इन 4 डिजिट से कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने का प्रोसेस मैं बिल्कुल आपको विस्तार से समझाऊंगा, ठीक है। तो अभी हम I hope आपको एंजॉय कर रहे हैं, इनको जो है कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। जब ये किट आप मुझसे परचेस करेंगे फिर से देखिएगा, ठीक है। पूरा कंप्लीट करने के बाद अभी हम क्या करेंगे, देखिए 2 डिजिट और कंप्लीट हो गए और एक स्विच यहाँ पर लगाना है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने जंपर जहाँ लगाने थे लगा दिए और हमें यहाँ पर अलग से रेसिस्टर नहीं लगाना रहेगा, ठीक है। तो अभी हम इसको यहाँ पर इस पीसीबी पर इस तरह से रखेंगे और 2 स्क्रू की मदद से इसे लगा लेंगे, ठीक है। तो ये आपस में दोनों पीसीबी जॉइंट हो जाएगी। फिर जो कनेक्शन हमें करना है, ठीक है, जहाँ पर हमें सोल्डरिंग करनी है वो जगह मैं वो पॉइंट्स मैं आपको बता दूंगा। तो अभी हम क्या करेंगे कि ये स्क्रू लिया और इस स्क्रू की मदद से इसको यहाँ पर हम टाइट कर देते हैं, ठीक है। ये स्क्रू ज़्यादा लॉन्ग है तो इसका बैक हम वापस कट कर लेंगे, वो तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो 2 ड्रिल किए हैं उस पर जो है स्क्रू की मदद से इन दोनों पीसीबीज को ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। एक बार स्क्रू लगाने के बाद हम क्या करेंगे, इस पर थोड़ा फेविक्विक भी लगा सकते हैं, तो ये अच्छा सा जॉइंट बन जाएगा इनका, ठीक है। तो इसको यहाँ पर वैसे मैं 6 डिजिट का पीसीबी भी बना लेता, लेकिन वो पीसीबी काफ़ी बड़ा हो जाता, ठीक है। तो ट्रांसपोर्टेशन पीसीबी डैमेज होने के पूरे चांसेस बन सकते थे, इसलिए हमने केवल 4 डिजिट वाला छोटा पीसीबी बनाया है। इसमें डिजिट हमने जितना बड़ा हो सकता था उतना बड़ा बना दिया है, ठीक है। तो इस तरह से अगर हमें 4 डिजिट बनाना है तो भी सेम पीसीबी पे बन जाएगा, और 6 डिजिट बनाना है तो 2 डिजिट दूसरे पीसीबी में से डिस्कनेक्ट करके इसमें कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम ये इसको कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ हमें करना क्या है। देखिए यहाँ पर हमने सेगमेंट सारे जोड़े थे ना, तो ये भी इन 2 डिजिट के सेगमेंट से भी कनेक्ट कर देंगे इस प्रकार, ठीक है ना। ये एक्सटेंड कर देंगे हम, ठीक है ना, इस प्रकार से आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये 2 हमने और जोड़ दिए यहाँ पर, ठीक है। उसी तरह से ये 2 हमने इससे जोड़ दिए हैं और ये 2 इस वाले से, ठीक है। जैसे उन 4 को हमने करस्पॉन्डिंग सेगमेंट जोड़े थे वैसे इन 6 के जुड़ जाएंगे, ठीक है। बहुत ही सिंपल वायरिंग है, ठीक है। और यहाँ ऊपर आप देखेंगे, देखिए ये जुड़ा हुआ था ना, तो यहाँ पर एक जंपर लगाकर हम इसको यहाँ तक जोड़ देंगे, ठीक है, ओके। तो इससे जो है वो ऊपर वाले 2 सेगमेंट भी कनेक्ट हो गए और नीचे वाले भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर ये जो ट्रैक आ रहा है ना, इस ट्रैक को हमने यहाँ से थोड़ा सा हटाकर यहाँ तक जोड़ दिया है, ठीक है। यहाँ पर ऊपर की जो कटिंग है उसको थोड़ा सा रब करके आप हटा के वहाँ पर आप सोल्डरिंग कर लेंगे। तो इस तरह से ये सारे के सारे जो है 5 तो बीच में है और ऊपर नीचे 6 7 7 सेगमेंट हमने आपस में कनेक्ट कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पर हमें कुछ जंपर लगाने थे, जैसे यहाँ पर लगाए थे वैसे वो जंपर वहाँ पर भी लग जाएंगे और उन वायर्स को यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। देखिए यहाँ पर ये पिन्स फ्री दिख रही है, ये 3 पिन्स है ना, तो इसमें से पहली वाली रीसेट की है, अगली 2 पिन्स जो है वो उन 2 डिजिट से जुड़ जाएगी डायरेक्टली, ठीक है। यहाँ पर जोड़ना है यहाँ से, ठीक है। बहुत ही आसान है, आप कर लेंगे, ठीक है। तो इनको जो है यहाँ पर सॉर्ट कर देना है, सोल्डरिंग कर देना है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो अभी मैं आपके सामने करके बताऊंगा। यहाँ पर जो स्विच है हमारा, इस स्विच में एक तो ग्राउंड है, ठीक है, और दूसरा जो पिन है ये देखिए मैं बताता हूँ। यहाँ पर जो है ये सभी में कॉमन जा रहा है, तो ये ग्राउंड का वायर है। देखिए ये नीचे की तरफ आ रहा है, ये यहाँ तक, लेकिन यहाँ से आगे नहीं जा रहा है। तो यहाँ पर हम एक वायर से हम जोड़ देंगे ग्राउंड से यहाँ तक, तो ये वाला तो ग्राउंड हो गया। इसके बाद इस स्विच का जो दूसरा वायर रहेगा, ठीक है ना, तो जो दूसरा वायर रहेगा उसे हम सोल्डर करके, देखिए ये वाला ट्रैक जो यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, इसको हम जोड़ देंगे यहाँ से, क्योंकि यहाँ पर ये एक पिन हमारी फ्री है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाली पिन फ्री है, ये देखिए ये A5 है और ये A4 है, ठीक है ना, जो कि इस IC की पिन नंबर 26 समझ लीजिए। तो ये 26 नंबर की जो पिन है वो कहाँ जुड़ेगी, इस स्विच पर। ये स्विच रहेगा टॉगल करने के लिए कि हमें टाइम जो है 12 आवर के फॉर्मेट में देखना है या 24 आवर के फॉर्मेट में। दोस्तों अब आपको वायर कनेक्ट करके बता देता हूँ। देखिए ये जो जंपर यहाँ लगा हुआ है लास्ट डिजिट का, इसे 6th digit हम कहेंगे, ठीक है। तो इस 6th digit को हम जोड़ेंगे यहाँ पर IC की पिन नंबर 2 से, ठीक है।
यहाँ पर पिन नंबर 1 जो है वो आईसी की रीसेट की पिन है। आईसी की पिन नंबर 2 को हमने 6 डिजिट के लिए रखा है, तो उसको हम यहाँ पर वायर सोल्डर कर देंगे। अभी जो पिन नंबर 3 है, ठीक है ना, इस आईसी की पिन नंबर 3, इसको हम जाके जोड़ेंगे कौन से जंपर से, ये वाला जो कि इस पीसीबी के डिजिट 5 का है, ठीक है, ये डिजिट 5 है हमारा, तो इसको हमने आईसी की पिन नंबर 3 से जोड़ दिया, यहाँ पर सोल्डर कर देते हैं, ठीक है। तो अभी हमने डिजिट्स कनेक्ट कर दिए हैं, सेगमेंट भी सारे ऊपर कनेक्ट कर दिए हैं, ठीक है। तो अब डेफिनेटली वायरिंग हमारी लगभग कंप्लीट है। अब हम क्या करेंगे, देखिए ये जो स्विच है ना, स्विच का मैंने बताया था कि ये वाला ग्राउंड है, ठीक है, स्विच को ग्राउंड किया जाता है। तो ये जो ग्राउंड वाला ट्रैक है हम यहाँ तक एक्सटेंड कर लेंगे। ये नीचे जो है ये वाला ट्रैक ग्राउंड का ही है, तो इसको यहाँ पर सोल्डर कर देते हैं, ठीक है। तो ये ट्रैक जो है आगे वाले ट्रैक से जुड़ गया दूसरी पीसीबी से, तो वहाँ तक ग्राउंड चला गया है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे कि जो स्विच है, स्विच में दो वायर होते हैं, एक तो ग्राउंड का हो गया, अभी जो दूसरा वायर है, ठीक है, वो दूसरा वायर हम कनेक्ट करेंगे इस आईसी की पिन नंबर 26 से, जो कि यहाँ पर है। देखिए ये पिन फ्री है, ठीक है, तो इसको मैं यहाँ पर सोल्डर करता हूँ, ठीक है। ये स्विच को यहाँ पर सोल्डर किया और वायर को एक्सटेंड करके हम ले आते हैं यहाँ पर आईसी की पिन नंबर 26 तक, और इसको पिन नंबर 26 पर हम सोल्डर कर देंगे, ठीक है। बहुत ही धैर्यपूर्वक देखिए, ये वाला पार्ट वीडियो का बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दो पीसीबीज आपस में जोड़ी है ना हमने, इसलिए इतनी वायरिंग हमें करनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये कंप्लीट हो गया है लगभग, ठीक है, पूरी तरह से कंप्लीट है, ओके। और अब हम इसको वापस से पावर देकर देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वापस से मैं RTC लगा देता हूँ, ठीक है। मैं RTC लगाने की जगह नहीं दिख रही थी अभी तक, तो मैं बताता हूँ कि यहाँ पर कुछ स्पेस है, तो डबल साइडेड टेप की मदद से हम इसे वहाँ पर चिपका सकते हैं, ठीक है। और बाकी ये जो प्लस और माइनस के वायर है इसको हम जोड़ते हैं लिथियम आयन बैटरी से। और अभी आप देखें कि हमारा ये, ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि हम किस तरह से 6 डिजिट क्लॉक बना सकते हैं, ठीक है। तो हमारी क्लॉक ये कंप्लीट है 6 डिजिट में, और आप देख सकते हैं यहाँ पे सेकंड्स जो है ब्लिंक करना शुरू हो गया। मैं लाइट्स ऑफ करके दिखाता हूँ ज़रा आपको किस तरह का ये पैटर्न आपको दिखाई देते हैं। कैमरा में ये इस तरह से दिखाई दे रहे हैं, लेकिन असल में आप जब देखेंगे ना तो बहुत ही अट्रैक्टिव दिखाई देगा। देखिए टाइम सेट करने के लिए इन तीन में से राइट मोस्ट बटन दबाएंगे, फिर जब हम लेफ्ट बटन दबाएंगे, दबाए रखेंगे, है ना, तो ये यहाँ पर ये our change हो रहे हैं, ठीक है। और बीच वाला बटन दबाएंगे तो ये देखिए ये मिनट चेंज हो रहा है। इसमें बार बार नहीं दबाना है, दबाए रखना है बस कंटिन्यूसली, ठीक है। तो ये टाइम हो गया। और अब जब टाइम सेट मोड से बाहर आना है तो इस तीसरे बटन को एक बार फिर से दबाएंगे, हम टाइम सेट मोड से बाहर आ गए। तो अभी देखिए ये जो टाइम चल रहा है ना, ये 12 आवर में चल रहा है। अगर आप मोड चेंज करना चाहते हैं, जो चौथा बटन है उसको एक बार दबाएंगे। देखिए अभी ये बीच वाले डॉट ब्लिंक नहीं हो रहे क्योंकि वो हमने कनेक्ट नहीं किए हैं, तो उनको भी मैं आपको कनेक्ट करके फिर बताता हूँ। चलिए ये बटन दबा के मैं आपको बता देता हूँ कि 12 आवर से 24 आवर में कैसे दिखाता है। देखिए ये 24 आवर में टाइम आ रहा है ना। अगर टॉगल करना है तो इस बटन को वापस दबाएंगे, फोर्थ बटन को, तो वो 12 आवर में दिखाने लग जाएगा टाइम को। अभी ये डॉट जो ब्लिंक नहीं कर रहा है क्योंकि इसकी वायरिंग हमने नहीं की है। ये दोनों डॉट जो है पहले दो डॉट से पैरेलल में कनेक्ट होंगे, ठीक है। तो उनको मैं जोड़ देता हूँ और फिर वापस आपको बताता हूँ किस तरह से ये हमारी पूरी क्लॉक बनती है। हालांकि इसमें अभी हमें लिथियम आयन बैटरी सोल्डर करनी है, बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल भी कनेक्ट करना है, ठीक है, और वो जो डॉट है उसकी वायरिंग भी करनी है। बाकी बची हुई वायरिंग भी हमने इसमें कंप्लीट कर दी और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये 6 डिजिट की जो क्लॉक है ये आपके सामने चल रही है, कितनी अच्छी चल रही है, ठीक है। यहाँ पर जो बटन है ये 12 आवर और 24 आवर में टाइम को टॉगल करने के लिए है। टाइम सेट के लिए ये तीसरा बटन दबाएंगे एक बार, ठीक है, और फिर लेफ्ट बटन दबाकर हम our set करेंगे, सेंटर बटन दबाकर हम मिनट्स चेंज करेंगे। इस तरह से हम RTC में टाइम सेट कर देंगे। RTC में टाइम सेट होने के बाद अब इस क्लॉक का टाइम हमेशा एक्यूरेट रहेगा, चाहे आप इसे पावर ऑफ कर दीजिए, ठीक है। तो RTC में एक बार टाइम सेट हो गया, फिर इसमें हमेशा काउंटडाउन चलता रहेगा टाइमिंग का, ठीक है। और इसको 12 आवर और 24 आवर में भी देख सकते हैं, ठीक है। तो ये 4 डिजिट क्लॉक बन गई RTC के साथ, 6 डिजिट क्लॉक बन गई RTC के साथ, और इसको 12 आवर और 24 आवर में भी टॉगल कर सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी मल्टीपर्पज़ क्लॉक मैंने आपको बनाना सिखा दिए इस वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमने 6 डिजिट जो है RTC clock बना ली है, ठीक है। ये फ्रंट में इस तरह से दिखाई देगी और बैक में जो है देखिए हमने इस RTC को यहाँ पर चिपका दिया है और बैक की जो वायरिंग है उसको भी व्यवस्थित करते हुए चिपका दिया। लिथियम आयन बैटरी भी इसमें हमने चिपका दी है। लिथियम आयन बैटरी इस टाइप की नहीं तो आप मोबाइल की जो स्क्वायर बैटरी होती है उसको भी कनेक्ट कर सकते हैं, वो भी इस चार्जिंग मॉड्यूल के साथ चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। फ्रंट के जो ये 3 बटन हैं एक साथ, ये टाइम सेट करने के लिए काम में आते हैं, और जो चौथा बटन है दूसरी PCB में वो 12 आवर और 24 आवर में टॉगल करने के लिए काम आएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा सर्किट मैंने आपको बनाना सिखाया है। जो माइक्रो कंट्रोलर है वो ऑलरेडी प्रोग्राम्ड रहेगा 6 डिजिट के लिए, आप चाहे तो इससे 4 डिजिट भी बना सकते हैं, ठीक है। RTC वाला ये रहेगा, इसमें जितने भी टाइप के RTC हैं वो सभी RTC ये सपोर्टेड है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर किट परचेस करना चाहते हो तो आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं या अमेजन का परचेज लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से भी आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो थम्स अप दबा दीजिए, ठीक है। Thank you very much, have a good day, love you all.